वेलकम बैक तो माई चैनल आज जो हम अन्बॉक्सिंग करने जा रहे हैं वो है 11X 5Z और MI का फोन है ये वाला बहुत एक्टेक्टिव पैक में आया है MI 11X है इसका मॉडल नमबर ठीक है ये इसमें आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का होगा और 6ZB रैम के साथ में है 128ZB स्टोरेज है इसका ओके चलिए ओपन करके देखते हैं बाकित उसके अंदर ही दिया हुआ है क्या है इसके अंदर आप ये देख सकते हैं इसमें फ्रेंट में जो भी चीज लिखा हुआ है आप अहाना इसे ओपन करेगी अहाना आप ओपन करके दिखाओ वेरी गड़ ओके तो ये है तो इस तरीकी की पैकिंग में है ये देखिए ये वाला आएगा इसके अंदर हम देख लेते हैं वान बाइवान निकाल के इसके अंदर क्या है वही क्या है ओके हाई यह अड़कर हैट फोन के लिए अड़कर आए 3.5 mm का अड़कर है यूएसबी टाइब c 3.5 adapter आया है इसके साथ में ओके और इसके साथ में एक transparent अपना यह देख सकते हैं आप वाव बिल्कुल transparent सा है बहुत soft है इसका cover ठीक है यह इसका आया है transparent screen है वो महमतल स्क्रीन क्या है इसका cover आया है transparent है देन हम अभी देखते हैं इसके अंदर और क्या है यह इसका charger है यह रहा है इसका charger आजकल की phone में लीड नहीं आती है यह मैंने आपको open करके दिखा दिया है यह सब चीजें इस तरीके का है ठीक है बड़ आप देखते हैं जो हमारा new latest phone है वाओ कितना अच्छा लग रहा है एम आई का है यह यह देखिए यह आपको बहुत समाल के रखने की जुरूत होती है बिकॉज जब भी आपको online में exchange करवाना होगा तो इसमें MI number मांगा जाता है और यह जरूर मांगा जाता है ना तो प्ली समाल के रखना तो ज्यादा बेटर रहेगा यह देखिए वाओ अभी हम इसका phone देखेंगे इस तरीके से है वाओ बहुत ही अच्छा लग रहा है देख सकते हैं बहुत ही शानदार पैकिंग के साथ में हैं यह इसकी पैकिंग है यह इस तरीके का आया है इसमें कैमरा आप देख सकते हैं वाओ कि तो शानदार लग रहा है 48 MB कैमरा है इसमें यह इस तरीके से हैं मैं खुदी देख रही हू बहुत ही शांदार पैकिंग है यार जोर्दार चलिए on करके देखते हैं यह on हो रहा है on होने के बाद यह इस तरीके का दिखेगा on हो रहा है यह यह इस तरीके से हो रहा है यह देखे आप इसमें आपको सेलेक्ट कर लेना है नेक्स्ट करते हैं यह सारा सेलेक्ट करा हुआ ही है सैटिंग उपन हो जाएगी जो नॉमल फून पर हम करते हैं ठीक है ओके है यह ऐसा नहीं जाएगा पोक के करना पड़ेगा मैंने इसका कवर लगा लिया है बिल्कुली और देख सकते हैं मैंने यह लगा लिया है और मैंने यह आन कर लिया है अब देखते हैं में कैमरा की क्या है क्वालिटी क्या है हम देखते हैं तिक है देख लेते हैं बार करके इस तरह किसे सैटिंग है ओके मैं अभी प्लिक करते हुआ